हाँ जी, क्या हाल चाल? नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, स्वागत अभिनंदन करती हूं। सबसे पहले गौरी पुत्र गणेश मनाऊं। आज हम उनकी मम्मी की बात करेंगे, आज हम पार्वती माँ की बात करेंगे, आज हम आपकी और अपनी बात करेंगे। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, स्वागत अभिनंदन करती हूं और सभी बड़े देखने वाले उम्र में जो लोग हैं, सावन का प्रणाम करती हूं, सावन का चरण स्पर्श करती हूं। मैं आपके घर ना भी आ सकूं तो प्लीज़ अंकल आंटी वहां से मुझे आशीर्वाद दीजिएगा और एक ही आशीर्वाद चाहिए कि सदा सुहागन रहो और खुश रहो, स्वस्थ रहो और आप लोगों के साथ जुड़ती रहूं, आप लोगों का आशीर्वाद मिलता रहे। वैसे यही बात मैं अपनी सासू माँ को भी हमेशा कहती हूँ, मम्मी एक ही आशीर्वाद दिया करो बस कि मैं सदा सुहागन रहूँ और जब जाऊँ तो सुरेश जी के कंधे पर ही जाऊँ। जिंदगी की हर किसी औरत की ये तमन्ना होती है। आज जो मैं वीडियो बनाना चाह रही हूँ ना, मंगला गौरी, ये भी इसी पर है। मंगला गौरी का व्रत, वो व्रत सावन के मंगलवार जो पड़ते हैं उस पर ये मंगला गौरी का व्रत रखा जाता है। इसकी विशेषकर चीज मैं आपको बताऊंगी, इस पर विशेषकर ज्ञान मैं आज आपको दूंगी, इस पर रोशनी और प्रकाश डालेंगे। लेकिन सबसे पहले कमेंट में जय माता दी लिखिए। लेकिन सबसे पहले आप लिखिए कि आप लोग कैसे हैं। सबको मेरा नमन प्रणाम, आपके पितरों को मेरा प्रणाम, आपके गुरुओं को मेरा प्रणाम, आप सबको मेरा प्रणाम, घर के सभी लोगों को मेरा बहुत सारा प्यार और आशीर्वाद। अपना और अपनों का विशेषकर ध्यान रखिएगा। बारिश है, सावन का महीना है, खांसी जुकाम हो सकता है और हर खांसी जुकाम कोरोना नहीं होता, समझे आप। इसलिए पॉजिटिव होकर जीने की कोशिश कीजिए और सोच को बढ़िया और मस्त कीजिए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, जुड़ी हुई हूं आपके साथ। आज हम बात करेंगे मंगला गौरी व्रत के बारे में। अगर आपके पति की आपसे नहीं बनती है, ठीक है, और बात बात पर स्थितियां ऐसी हो गई हैं कि तलाक जैसी हो गई हैं, लेकिन आप तलाक नहीं लेना चाहती और आप उन्हीं के घर रहना चाहती हैं या आपके पति की ज़िंदगी में कोई और महिला आ गई है, तो आपको मंगला गौरी व्रत रखना चाहिए। लेकिन मंगला गौरी व्रत रखने से पहले अपने मंगल की स्थिति को कुंडली में जान लेना चाहिए। कई किसी किसी लोगों का, जैसे मैं एक महिला को जानती हूँ, उनका मंगल इतना खराब है कि अगर वो मंगलवार का व्रत रखें तो उनका सत्यानाश ही होगा, कुछ अच्छा नहीं हो सकता। तो ये समझ लेना चाहिए कि हमें मंगला गौरी का व्रत रखना भी है या नहीं रखना। अच्छा, कई स्त्रियों को तो मंगला गौरी का व्रत इसलिए रखना है कि बस मैंने कह दिया अरे आपकी पति पत्नी की जिंदगी में कोई और, कई बार ना आपकी पति की जिंदगी में कोई नहीं होता, आप सिर्फ शक में अपनी जिंदगी को खराब कर रही होती हैं। और आपको एक बात बताऊं, कोई घंटा किसी को रोक नहीं सकता एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से, नहीं रोक सकता। अगर सामने वाले ने ठान लिया उसे जाना है, और ऐसे में हालात कैसी होती है कि रेत को जब कस के पकड़ने की कोशिश करो ना तो वो और भी उंगली के चारों कोनों से, चारों उंगलियों से जोर जोर से निकलना शुरू कर देती है। हाथ को खुला छोड़ दो और रेत को यहाँ रख लो तो वो टिक जाती है।
अगर आपके हस्बैंड का अफेयर भी है ना, तो वो आपकी जासूसियों से, आपके व्रत रखने से, इन सब चीज़ों से वापस नहीं आएंगे। सिर्फ आपके प्यार से, समर्पण से और ज़्यादा इज्जत देने से वापस आएंगे। लेकिन 90% महिलाएं इसका उल्टा ही करती हैं। वो घर का माहौल ऐसा बना देती हैं कि पति घर ही नहीं आना चाहता। ऐसे में फिर पति बाहर और जाता है, क्योंकि उस बाहर वाली महिला से उसे जबरदस्ती प्यार और शारीरिक संबंध भी मिल रहे होते हैं, और पत्नी से सिर्फ ताने, बीमार हूँ, ये हूँ, वो हूँ, ये किया, वो किया, ये कोई पति नहीं सुनना चाहता। क्योंकि जितनी मेहनत आप घर में करती हैं उतनी ही पति बाहर भी करता है। तो पहले अगर पति पत्नी और वो का चक्कर है और आप सोचे कि ये व्रत रखने से कुछ हो जाएगा, फिर दो दिन बाद आप व्हाट्सअप करें मैंने तो व्रत रखा बट कुछ नहीं हुआ, तो पहले अपने स्वभाव को भी बदलिए। आप दुनिया में मेरा कोई भी उपाय कर लीजिए, अगर it's if your nature is not good, आपका व्यवहार अच्छा नहीं है, आप मेरे से तो बड़ी मीठी मीठी बातें करते हैं राखी जी, हम आपके बहुत बड़े फैन हैं, लेकिन जहां आपको मीठी बात और व्यवहार करना चाहिए वहां आपकी मीठी बात और व्यवहार नहीं है, तो आपको कोई फर्क इन उपायों से पड़ने वाला नहीं है। मैं बार-बार अपनी वीडियो में करीबन पिछले 5-6 साल से लगातार आपको यही बात समझा रही हूँ। अगर पति पत्नी के संबंध अच्छे नहीं है तो मंगला गौरी का व्रत रखा जा सकता है। मंगला गौरी का व्रत होता है सावन में पड़ने वाले मंगलवार को यह व्रत रखा जाता है। इस व्रत को मांगलिक लोग भी रख सकते हैं। इस व्रत को केवल महिलाएं नहीं पुरुष भी रख सकते हैं, लेकिन ये व्रत केवल माँ गौरा के लिए होता है और इसमें माँ गौरा की विशेषकर, अ, तपस्या, पूजा अर्चना, आराधना की जाती है। इस व्रत में आप माँ गौरा का मंगलवार वाले दिन सुबह उठकर नहा धोकर, आपने सोमवार का भी व्रत रखा हो सकता है, हो सकता है और अगले दिन हो सकता है आपका मंगला गौरी का भी व्रत हो भाई, और हो सकता है आपने पूरे सावन के ही व्रत रखे हो। तो इस विशेष कर इस व्रत का कोई विशेष आ, कोई इसका नियम नहीं है जो आपको पालन करना है। आप नहाए धोए, आपने एक लकड़ी की चौकी ली, उस पर आपने माँ गौरा को बिठाया, माँ पार्वती की एक मूर्ति या तस्वीर ली, उसके, उसके पास एक कलश स्थापित किया, उसमें नारियल रखा, पान के पत्ते रखे और आपने एक थाली सजाई, उसमें स्वास्तिक बनाया, उसके ऊपर घी का दिया जलाया, रोली मोली कपूर अगरबत्ती धूप इलायची सब माँ के आगे अर्पण किया, माँ के आगे श्रृंगार का सामान अर्पण किया, माँ को चुन्नी पहनाई, आलता लगाया, माँ को पूरा सजाने के बाद आपने मंगला गौरी कहा की कथा पढ़ी और माँ से कहा, माँ मैं संकल्प लेती हूँ कि सावन के मंगलवार जो पढ़ रहे हैं इनमें मैं व्रत रखूंगी, मेरे पति को लंबी उम्र दो, मेरे पति को तरक्की दो, मेरा मंगल ग्रह अच्छा हो जाए, मेरी शादी हो जाए, अगर आप अनमेरिड हैं तो ठीक है। तो इस तरह से जो भी विशेषकर आपकी कामना है, पुरुष या स्त्री इस व्रत को रख सकते हैं। लोगों का कहना है कि स्त्रियां ही इस व्रत को ज्यादा रखती हैं। आपकी शादीशुदा जिंदगी में खुशहाली आती है, आपके ऊपर भगवान की विशेष कृपा होती है और खासकर मंगला गौरी में भगवान को आटे का हलवा अर्पण किया जाता है, जो आप शाम के समय जो है गोधूली बेला में अगर पार्वती माँ की पूजा की जाए तो विशेषकर खुश होती हैं वो, ये उनका, उनको पसंद है। पर आप जब पूजा करें तो सुबह भी करें और शाम को भी करें तो बहुत उत्तम होगा। और आटे का सूजी के, सूजी का या आटे का हलवा बनाकर, खासकर आटे का हलवा बनाकर उसे माँ को भोग लगाएं और उसके बाद उसे अर्पण करें और किसी सुहागन को इस दिन सुहाग की चीजें जरूर दें।
ये व्रत माँ गौरा को के लिए सावन के महीने में किया जाता है और इसे करने से अगर आपकी शादी ना हो रही हो तो ज़रूर होती है। कई यूपी और एमपी के अंदर ऐसी बिहार में जगह हैं जहां पर शादी के पहले साल में इस व्रत को करना कंपलसरी होता है। और ऐसा भी कहा जाता है कि अगर आपने इसको पहले साल करा तो पांच साल आपको इसे लगातार करना ही पड़ता है। अगर उन दिनों में आपको पीरियड्स हो रहे हैं तो आप पूजा नहीं करेंगे, लेकिन आपको इस व्रत को रखना ही होगा। कुछ घरों में ऐसा रूल है, ठीक है, इस बात को आप समझ लीजिए। माता की तस्वीर के सामने अपनी मन की इच्छाओं को सब कुछ बोल दीजिए, चौकी पर बिठाइए। और ऐसा भी कहा जाता है कि अगर इतना सब आपको लग रहा हो कि मैडम जब लकड़ी की चौकी लाए, प्लेट लाए, ये करे वो करे, तो कुछ मत करो। अपने घर में एक चार मुखी दिया लेकर उसमें सोलह बत्ती धागे वाली लाल माँ गौरा के आगे जला दीजिए और उन्हें हल्का सा हल्दी का तिलक लगा दीजिए और इस व्रत को आरंभ कर लीजिए। शाम के समय एक समय का भोजन कीजिए और भोजन में लहसुन अदरक प्याज मत खाइए। एक समय का भोजन में आप जैसे आलू की सब्जी, अरबी की सब्जी, रोटी, चावल भी आप खा सकती हैं, ठीक है। अगर एकादशी है तो चावल मत खाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आखिरी मंगलवार वाले दिन, जिस दिन आखिरी मंगलवार हो सावन का, आपको क्या करना है कि आपको माँ को पान और सुपारी का भोग लगाना है। कई लोग क्या करते हैं कि उनके घर में माँ की गौरा की तस्वीर नहीं होती या मूर्ति नहीं होती, वैसे तो नहीं है तो बाजार से खरीद लीजिए, इंटरनेट से डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो सुपारी लेकर उस पर मोली बांधकर कई लोग चावलों के ऊपर गौरा माँ को बनाकर रख देते हैं और वो पूजा कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, अगर आपको गौरा मंगली मंगल के पूजा करनी है और ये व्रत रखना है तो आपको ब्राह्मण को घर बुलाकर उससे पूजा करवानी चाहिए। चार मंगलवार ही तो हैं सावन के, पंडित जी आए और वो एक बार गौरा माँ को चावलों में बिठा दे तो वो पूरे सावन आपके घर में बैठी रहेंगी। आप दिया चाहे रोज चलाएं, चाहे आप केवल और केवल मंगलवार वाले दिन चला दीजिए, वो भी चलेगा, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो वो प्लेट एक ही तरफ रख दीजिए और चारों बार कर, करने के बाद उस चावल से भरी कटोरी को और उसके ऊपर जो गौरा माँ है उसको जाकर आप पानी में सहला दीजिए या फिर आप पीपल के पेड़ के नीचे रख दीजिए। और सोलह बत्तियों का दीपक हर मंगलवार लाल धागे में माँ गौरा के आगे जरूर जलाइए। मैं आपको और भी बातें बताऊंगी, आप घबराइए मत अगर इतने बड़ी बड़ी चीजें नहीं करनी, क्योंकि मेरा चैनल है ही घरेलू उपायों के लिए। राखी जी मुझे ना ये सब नहीं करना, लेकिन मुझे मंगला गौरी का व्रत रखना है, मैं कनाडा में हूँ और मुझे बड़ी जल्दी होती है ऑफिस जाने की, या जापान में हूँ या मैं एमपी में हूँ, यूपी में हूँ, पता है क्या करो, आप सुबह उठो, नहाओ धो, अपने घर में चावल लो एक कटोरी, उसके ऊपर एक लाल एक सुपारी लेके उस पर मोली बांध कर और उसे गौरा का रूप बनाकर, सुपारी थोड़ी बड़ी लेना और उसे कहो माँ मैं आपको गौरा के रूप में अपने घर में स्थापित करती हूँ और मैं आपकी मंगला गौरी के व्रत रखूंगी और गौरी माँ मैं आपकी पूजा करूंगी, मेरे घर में सुख शांति देना, मेरे पति को लंबी उम्र देना, सेहत अच्छी कर देना। और उसके आगे सोलह बत्ती का घी का दिया जला दीजिए बस।
शाम को वापस आइए ऑफिस से, अगर आप वर्किंग हैं, घर में रहती हैं तो बहुत ही बढ़िया है। आटे का हलवा बनाइए, माँ को भोग लगाइए, एक समय का भोजन कीजिए। बताइए, अब इससे इजी और आसान तरीका मैं आपको मंगला गौरी पूजा का बता नहीं सकती हूँ। और जितने आसान और इजी तरीके आपको मैं बताती हूँ, शायद ही किसी यूट्यूब चैनल पर आपको देखने को मिले। मंगला गौरी की पूजा यानी माँ गौरा की पूजा। अब सोमवार वाले दिन तो हम शिव की पूजा कर लेते हैं, है ना, शिव परिवार की पूजा कर लेते हैं, लेकिन सावन के महीने में मंगला गौरी की पूजा करना, ऑफिस आते जाते उसकी कथा सुन लेना, माँ के आगे दिया जला देना और नहीं करना ये सब कुछ। हमारे घर में मंदिर नहीं है राखी जी, मेरे घर वाले नहीं करने देते। बहुत सी लड़कियाँ मुझे ये भी कहती हैं, तो आपको क्या करना है? नथिंग। आप मंदिर चले जाइए, मंदिर में जाके माँ के आगे दिया जला दीजिए, हल्दी कुमकुम अर्पण कर दीजिए, सुहाग की कोई चीज़ अर्पण कर दीजिए, माँ को सिंदूर अर्पण कर दीजिए, माँ को गुड़ अर्पण कर दीजिए और माँ से अपने परिवार की, अपने पति की लंबी उम्र की कामना कर लीजिए। अगर आप अनमैरिड लड़की हैं तो मंदिर चले जाइए और माँ से कहिए, माँ मुझे मंगल दोष है, लड़का या लड़की जो भी आप, और मुझे इस मंगल दोष से निवारण दिलाओ और मेरा विवाह जल्दी करा दो, प्रणाम कर लीजिए और गुड़ के चावल बांट दीजिए गरीबों में। अगर आप व्रत नहीं रखना चाहती, राखी जी मैं गौरी की पूजा तो मंगलवार वाले दिन कर लूंगी, लेकिन मैं व्रत नहीं रखना चाहती, तो कर लीजिए ना। लाल चुन्नी अर्पण कर दीजिए, सिंदूर अर्पण कर दीजिए, मेहंदी अर्पण कर दीजिए, लेकिन आपको कोई ज़रूरत नहीं है व्रत रखने की। बस माँ को प्रणाम कर कर अपने पति की लंबी उम्र की कामना करें। अच्छा, जिसकी लंबी उम्र की कामना कर रही हैं, मंदिरों में जाके दिए जला रही हैं, खीर बांट रही हैं, प्रसाद भोग लगा रही हैं, उसके लिए ही आपके पास खुशी के और मुस्कान के दो पल नहीं हैं, तो इस पूजा का कोई फायदा नहीं। First of all make your relation good with your husband and your mother in law और father in law, daughter in law. आप कोशिश कीजिए कि आपके रिश्ते अच्छे हों अपने घर वालों के साथ, तब फिर आपको शिव परिवार की पूजा का कोई फायदा मिलेगा। मंगला गौरी व्रत की पूजा करने का जो अधिकार है वो सास देती है। अब सास के साथ तो आपकी बन नहीं रही और पति की लंबी उम्र के लिए आप पूजा कर रही हैं। कहते हैं कई जगहों पे तो लोग पूरे व्रत रखकर चार दिन के आखिरी व्रत में इसका जब उद्यापन करती हैं तो सास को कुछ तोहफा और गिफ्ट देती हैं। और मैं तो कहती हूँ देना भी चाहिए, क्योंकि आपको पति मिला किसकी वजह से, उन्होंने पैदा किया, पाला पोसा, चलिए आज आपकी और उनकी नहीं बनती, पर पति मिला किसकी वजह से। एक छोटा सा यही एहसान समझ लीजिए। इस पर लड़कियां पलटकर मुझे कहती हैं क्या मिला, मैं भी तो अपना घर बार छोड़कर आई हूँ। तो आप घर बार छोड़कर आई हो तो उसके बदले में आपको संतान मिली है, परिवार मिला है, बहुत कुछ मिला है। लेकिन माँ जो होती है ना, जब उसके बेटे की शादी होती है तो बेटा तो हाथ से निकल ही जाता है, सास को कभी कुछ नहीं मिलता। तो थोड़ी सी रिस्पेक्ट, जिस दिन आप पॉजिटिव होकर ये सोच लेंगी कि अपना सब कुछ इन्होंने मुझे समर्पण कर दिया, ठीक है इनकी नेचर अच्छी नहीं है, ठीक है ये मुझे समझती नहीं है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, मैं अपने कार्मिक कर्मा को बढ़ाऊं और अपने कार्मिक कर्मा का बैंक बैलेंस अच्छा करने के लिए मुंह नाक सिकोड़ कर ही इनके पैर छू लूं, कोई बात नहीं, तो मुझे पसंद नहीं करती ना सही, मैं क्यों अपने कर्मा खराब करूं। जिस दिन हर घर में या सास या बहू ने ये सोचना शुरू कर दिया, उस दिन धरती स्वर्ग हो जाएगी और मुझे उस दिन का इंतजार रहेगा। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आपसे माँ मंगला गौरी के बारे में, व्रत के बारे में बताया, जो चमत्कारी व्रत सावन के मंगलवार वाले दिन रखा जाता है, जिसे माँ मंगला गौरी कहते हैं। सुहागनें रखती हैं, अनमेरिड लड़कियां भी रख सकती हैं, कुंवारे लड़के भी रख सकते हैं, शादीशुदा पुरुष भी रख सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आपकी जो भी इच्छा हो। पर यह व्रत होता पति के लिए, इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि इसे महिलाएं रखती हैं या जिनको मंगल दोष है वो लड़कियां रखती हैं कि हमारा मंगल दोष दूर होकर हमारा विवाह हो जाए और हम सदा सुहागन रहें। तो इस व्रत को जरूर रखिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। 5 मिनट स्टोरी टिकटॉक, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मेरा पेज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा। तमाम जगह सावन से जुड़ी अलग अलग इंफॉर्मेशंस और अलग अलग उपाय आपको मिलेंगे। फिलहाल दीजिए इजाजत। जाते जाते जय माँ मंगला गौरी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सास से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।